टॉक मार्गेट में हमको लॉस ही होता है, अरे हो गाई, लिखके दूँ, लॉस होगा, होगा और हो गाई, मुझे ब्याच चुकाना है 100 रुपे का और मेरी कमाई और 80 रुपया, तो मैं कब तक चुका पाऊना उसको, सबको ट्रेडर बनना है, महान ट्रेडर बनना है, क्यों तुम लोग के लिए है, कैसे मैंने स्टॉक मार्केट से जीरो से लेके 8 करोड रुपे, तकरीबन 1 मिलियन डॉलर की नेट वर्थ क्रियेट के, तो आईए, मैं आपको लेके चलता हूँ, मेरी कहानी, मेरी जुबानी, जो स्टॉक के थी, मेरी स्टॉक मार्केट की जन्नी श चीज आई, कि मुझे बहुत बड़ा आदमी बनना और खुब पैसा कमाना है, तो मैंने शुरू किया पोप्स की लिष्ट में देखना, कि कौन दुनिया के सबसे रिचेस्ट अमीर लोग है, और उन लोग क्या करते हैं, उस समय मुझे एक नाम दिखा, वारन बफे का, जब शुरू किया, और उनकी Berkshire Hathway, जो की Parent Company है, जो दूसरी कमपनियों में पैसा लगाती है, उसके बारे में भी पढ़ना शुरू करा, तो वहां से मुझे में Stock Market का एक किड़ा जाग गया, अब पैसे तो थे नहीं, घर पे बोलेंगे के भाई, Stock Market में Investment के लिए पैसे चाहिए या ट्रेडिंग के लिए पैसे चाहिए, तो घर वाले तो सिधा नहीं बूलने वाले, आप लोगोंने भी ट्राइ किया ही होगा घर पे, Stock Market के लिए तो कोई पैसा देता नहीं है, तो पैसा आये कहां से, तो मैंने अप्रोच किया मेरे दोस्तों को, मैं ऑस्टल में रहता थ तो अपने सभी दोस्तों का अप्रोच करना शुरू करा, जहां से जो पैसा अरेंज हो, वहां से अरेंज करना शुरू किया, उसमें मेरा एक फ्रेंड था, जिसके पास काफी पैसे थे, तो उसकी मदद से हमने ने 10 लाख रुपे इन्वेस्टमेंट से शुरू करा, Stock Market में, और अब सामने वाले को confidence में कैसे लिया जाए, तो मैंने उसको ये बोला, कि आपका ही डिमेट, आपका सब कुछ, उसी के अंदर में ट्रेडिंग करूंगा, उसी में इन्वेस्टमेंट करूंगा, और जैसे ही 20% से नीचे गिरेगा अगर आपका portfolio, तो जितना गिरेगा, व आपने 10 लाग रुपे इन्वेस्ट किये, उसके जैसे ही 8 होते, तो 2 लाग रुपे लोटाने की जिम्मेदारी मेरी है, तो वहां से उसको मुझे पे confidence आया, और प्लस उसको पैसे मुझे नहीं देने थे, उसी के account में मैं उसके trade कर रहा था या investment कर रहा था, तो वहां से मैं अपना first customer acquire किया, तो यहां से मेरी journey शुरू हुई investment करने की, अब traditional method में जबी भी हम investment करते तो बहुत ज़्यादा return बनता नहीं है, 20%, 24% या 30% और अपने को तो रातो रात अमेर बनना था, कैसे करे, रातो रात अरपती, करोड़पती बनने के सपने, तो 10 लाग से तो पूरे हो नहीं सकते, तो अपने क्या करा, ऐसी company को डूटे जो undervalued हो, और जिनके बारे में किसी ने जाना नहीं हो, सुना नहीं हो, तो मैंने क्या करा, सूरत और सूरत के आसपस जो company थी, जो की listed थी, लेकिन जिसके बारे में लोगों को पता नहीं था, उनसे मैंने contact करना शुरू या heus man इस तरह के लोग अनो से बात करना कि हमवाना ऑना या संधसे दोर पे उनसे होता है एक प्योन कि वॉच्म EKen आप इसको संभावा कि सबावा है मतलब सेट का सभाव कैसा है हर चीज के बारे में पता होता है यूदि जब हम परस्टनली मिलने जाते थे तो वह तो एक की अच्छे पैसे बनते तो मैंने का सेवी की एक करते हैं जो एक्षार्फ की और वह वह एक्जाम मैंने पास की फिर सेवी में अप्लिकेशन जाती है और वहां से अमारा रजिस्टेशन होता है तो इस तरह से मैं सेवी रजिस्टर डिसर चैनलिस्ट बना जो कि इंडिया में मातर हजार जितने ही है तो यह प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद मैं ऑफिशली यह का आज भी एक्जिस्ट करती है और उसके थ्यू ट्रेडिंग और इंवेश्मेंट का काम शुरू करा काम बहुत ही बढ़िया चलने लगा और नए ने लोगों का विश्वास हम माजिल करने में काम्याव हुए कई सारे लॉसेस भी हुए कई सारे प्रोफिटेबल हुई पट एड़ एंड रिजल्ट बढ़िया रहा अगर 50 रुपे खोए तो 100 रुपे कमाए तो एड़ एंड घर में 50 रुपे हमेशा बचे तो यह जो चीज थी उसने सिखाया के लॉस और प्रोफिट तो चलता रहेगा और मैं आपको यह चीज बताना जाता हूं कि मैंने कहां गलती कि ताकि वह गलती आप रिपीट ना करो आप जो गलती में मैंने अपना समय गवाया जो अपने साल गवाए वह आपना गवाए अब मैं च्छोटा से एक्जांपल दूगा हमें घर के लिए एक एसी खरीदना होता ना सिर्फ 35,000 का एसी तो हम लोग चार जगा देखते हैं क अपने आस-पास में किसी रिटेल स्टोर में जाओं वहां पर भाव पता करूं रिलाइंस वाले में जाओं विजे सिल्स में जाओं पचास जगा और अपने दोस्त को भी पूछते यार कौनसी ब्रांड का एसी अच्छा है यह लू वो लू सिर्फ 35,000 का एसी खरीदना है उसके बारे में हम कितना रिसर्च करते हैं और हमको साड़े तीन लाख रूपय अगा स्टॉक में इन्वेस्ट करने हो तो हम किसी की सिप एक एडवाईस से किसी ना आपको रहा चलते ने बोल दिया कि फलाना स्टॉक खरीद लो 30% बढ़ियाएगा फलाना स्टॉक खरीद तो 50% बढ़ियाएगा आप तुरंद खरीद लेते हो छुटा सा एक्जामपल है 35,000 रुपे का इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप 10 जगा रिसर्च करते हो 10 लोगों को पूछते हो दस जगा कंपैर करते हो लेकिन साड़े तिन लाग का 35 लाग का लोग तो करोडो करोडो का इन्वेस्टमेंट करने के पहले कोई रिसर्च नहीं मैं पूछता हूं आगर आप में आपका पोटफोलियो जितने भी लोग देख रहे हैं अपना पोटफोलियो देखिए जितनी कंपनी देखिए उसमें से एक का भी CEO का नाम आपको पता है क्या आपको यह भी नहीं प पाखे 50,000 रुपय मांगेगा ना कि भाई 50,000 रुपय की हल्प कर देना आप नहीं करोगे आपका कोई दोस्स जिसको आप बच्पन से जानते हो वह आप से सिफ 10,000 रुपय मांगे आप उसको नहीं दोगे लेकिन कोई अंजान कंपनी जिसके प्रमोटर को आपका अता पता नहीं है जिसके सी एफ को आप नहीं जानते हो जिसकी बैलेंच इट आपको नहीं पता उसको आप 10 लाग रुपय दे रहे हो क्या मूरकता भाई और फिर बोलते हो कि स्टॉक मार्गेट में हमको लॉस ही होता है अरे हो गाई लिखके दूँ लॉस होगा होगा और हो गाई क्योंकि आपने रिसर्च नहीं करी है यसे आप किसी को 10 रुपय भी उदार देते हूए सोँखते हो नंत दस हजार भी देते हूए सोचते हो नंत दस अजार छए 500 रूपई भी कोई आसे मांगेगा निकरेंद में डरूपफय मांगे निस को दोवं दलेंगे आप सूचते हो, तो कंपनी का भी सूचो ना, मैं कंपनी में 10 लाग ड़ा रहा हूं, कंपनी 10 लाग का क्या करेगी, मेरा पैसा का रिटन बनेगा, नहीं बनेगा, इस तरह से सोचोगे, मैं आपको अश्वर करता हूं, पैसा कभी नहीं डूबएगा, दूसरी चीज, ये पहल इन्वेस्टमेंट एकी सेक्टर या एकी जगह पे ना करे, चाहिए आपको कितना भी ऐसा आजाए, कि यार ये चलना ही है, क्योंकि ये लालाचे ना, बहुत बुरीद चीजे, अक्सार ऐसा होता है, कोई आदमी आता है, हम क्या करते हैं, अपना सारा पैसा हुए एकी स्ट करो, इन्वेस्टमेंट करो, आपको पहले से सेट कर लेना है, कि एक स्टॉक में, अगर आपका एक करोड रुपे का पोटफोलियो है, तो आपको सोत लेना है, कि एक स्टॉक में मैं पांच लाक रुपे ही इन्वेस्ट करोगा, मेरे पोटफोलियो में इनिटाइम भी स्ट रहेंगी रहेंगे क्योंकि कभी भी वो कंपनी डूब गई आपका सारा पैसा डूब जाएगा मैं उधारण दूगा एक छोटा सा एक कंपनी थी जो ऐसा माना जाता था इंडिया का भविश्य है इसने पिछले चार डिकर में घजब का काम किया था लोग कहते थे यह कंपनी यूब भी नहीं सकती वो कहते ना टूबीक टूफॉल एसी कंपनी थे रिलाइंस अनियल दिरुभाई अंबानी ग्रूप एडी एजी का ठीक है वो भी डूब गई आपको पता यूगा बैंकरफ्ट से फाइल कर दिये ओपन प्लैटफॉर्म पे है हाना तो अगर किसीन एक चीज बताना चाहूंगा आपको किसी भी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करें तो हमेशा उसका डेट देखिए कंपनी पर करजा कितना है और डेट का रीपेमेंट वो टाइमली कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे जितनी भी कंपनी आस तक डूपी है उसके पीचे सबसे बड़ा एक्जांपल रहा है डेट बढ़ते रहना और इंकम का कम होते रहना अगर हम पास्ट में जी एमर ग्रूप की बात करें यूनिटेक की बात करें एडिएजी की बात करें या कोई भी कंपनी सेंसेक्स के इतियास में अपन उठा के देख लें वो इसलिए डू चुकाने के लिए आपके वास cash flow तो आना चाहिए मुझे ब्याद चुकाना है 100 रुपे का और मेरी कमाई और है 80 रुपया तो मैं कब तक चुका पाऊंगा उसको मेरी कमाई हो यह 500 रुपय और मुझे ब्याद चुकाना है 100 रुपय और 50 मेरे घर पर बसता है तो डेट और बाता है आपका गजorr ret topic एकके दिन में पैसा डबल वोले तो ट्रेडिंग सब को ट्रेडिंग वनना महंत्र रवनन से दया hijos कि ट्रेडिंग में पैसा तुरंथ बंता कोई दिक्कत ने ट्रेडिंग तो करने ही पड़ेगी तभी पैसा बड़ा बनेगा मैं ट्रेडिंग के विलकुल खिलाफ नहीं हूं और जितने लोग बड़े-बड़े रिसर्च चनल देश बूखते हैं के वही ट्रेडिंग नहीं करने चाहिए यह नहीं करने चाहिए वो सब स्टॉप लोस के जिसने भी ट्रेडिंग की ए उसकी केपिटल वाइफ हो गई है उसके घर बिगगए सोने बिगगए सब कुछ बिगगए स्टॉप लोस एक ऐसी चीज है जो आपने नहीं लगाया ट्रेडिंग में तो आप घए काम से एक कार में सबसे इंपोर्टेंट चीज क्या होती है कार का ब्रेक एक कार में अगर आपने बहुत सारे मूवीस में सीन देखा होगा कि ब्रेक फेल हो गई तो गाड़ी चली गई तो स्टॉप लोस आपकी ब्रेक है अगर गाड़ी में ब्रेक नहीं है तो गाड़ी का एकसिडेंट निश्चिन्त है आप दो ट्रेड में कमा भी लोगे तो बाकी तीन ट्रेड में खोने वाले हो स्टॉप लोस आता है डिस्टिप्लिन से जैसे हम लोग इंट्राडे ट्रेड करते हैं तो अगर सुबह सोच के लिए कि इंट्राडे है तो सामको साड़े तीन बज़े के पहले काटी देंगे वह सोदा चाहे कुछ भी काम हो कुछ भी हो जाए लॉस हो प्रॉफिट हो ऐसा नहीं रुखेंगे के कल आ जाएगा यार दो रुपे का यह तीन रुपे का यह कुछ भी हो मैंने सुबह यह सोच के लिए ता इंट्राडे है ना तो इंट्राडे साड़े तीन बज़े के पहले सौदा कटना चाहिए यह डिसिप्लिन के साथ आप काम करोगे तो कभी लौस नी होगा आपको अपना स्टॉप लोस निधारित करना पढ़ेगा दो परसेंट, तीन परसेंट, पाच परसेंट यह दस परसेंट आपके जितनी रिस्क कैपेटाइट है उसके आधार पर आपको अपना स्टॉप लोस निधारित करना पड़ेगा बिना स्टॉप लोस के कीवी ट्रेडिंग, बिना ब्रेक के चलाएवी गाड़ी के समान है आपका डूबना निश्चिंत है, ट्रेडिंग करो, जी भरके करो, स्टॉप लोस के साथ मैंने तो 21 दिन में पैसा डबल होने की बात की, आजकाल तो आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे लोग एक मिनिट, दो मिनिट में पैसा डबल कर रहे है, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, उसमें लोगों की एक मिनिट, दो मिनिट में पैसा डबल हो जाते हैं, है ना, वो संभव है, ना नहीं बूल रहा हूं, लेकिन वो तब संभव है, जब आप फुल trade पिश tradingling इसे पूल ताइम प्रूफेशन trading पूई पार्ट टाइम काम नहीं है जिस बी इनसान ने पार्ट टाइम टेडिन्ग का नहीं कोशिश करी है वो कभी भी सक्सेसपूल नहीं हुआ है और एक चीज में आपको बताना चाहूंगा ट्रेडिंग आप तभी करो जब आपको जितना पैसा आप ट्रेडिंग में लगा रहे हो उतना खोने की शमता हो मतलब अगर आप एक लाख रुपया करी ट्रेडिंग शुरू करते हो तो आप यह मानके चले कि एक लाख रुपया यह जिरो भी हो सकता है यह खास करके उन लोगों के लिए है जो एक मिनिट दो मिनिट वाली जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए क्योंकि उसमें रिस्क और रिवार्ड दोनों की संभावना एक्वल रहती है या तो हीरो हो जाएगा उसको हमारी बाशना में कहते हिरो-कॉर बिश्यक्रेट हो या तो आप हीरो जो जाओके उस चीज के लिए हो आपके पास व्मानकितल मांगकर किसी दोश्त 1 एकजार किसी से 2000 involvement Kai फिर जीरो हो जाता है मत्त करता है ओ किसीनी का बला नहीं हुआ है इस वीडियो के बारे में अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें